Friends and welcome to options for tomorrow. चलो बहुत बहुत स्वागत है। I hope दोनों सुबह की ऑप्शन चेन वीडियो से बहुत सारी चीजें आपको क्लियर हुई होंगी और काफी अच्छा ये कॉल का मूव सेकेंड हाफ का ऑप्शन चेन हमने जब 12:50 पे किया और 12:40 का जो ऑप्शन चेन निफ्टी में देखा तो यहाँ पर मैंने आपको बोला था अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो 20,000 की तरफ मार्केट कहीं मूव करने की कोशिश करेगी, नहीं तो अगर आप कॉल में अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हैं बुलिश मोमेंटम के लिए जो ऑलरेडी 20,150 पे अच्छा खासा एक सपोर्ट भी था, आ, हमने दोपहर वाली वीडियो में देखा था 1250 12:30 वाली वीडियो में, और मैंने आपको बोला था 160 लेवल अगर टूटता है, अगर निफ्टी बैंक्स वन यहां से नीचे से 160 के लेवल को तोड़कर एक रीटेस्ट, तो एक अच्छा मूवमेंट हमें 20,205 तक के लेवल तक मिल सकता है। ये लेवल 20,205 मैंने आपको Telegram पे दिया हुआ था और बहुत अच्छा मूव मिला। अगर आपने कैप्चर किया है ऑप्शन चेन वाली वीडियो देखकर तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, काफ़ी अच्छा लगेगा यार, आप लोग फीडबैक ज़रूर देते रहें और मिस कर दिया है तो भी कोई बात नहीं, अगर आपने वीडियो देखी थी और ये सही हुआ है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना वीडियो को। और एक झलक देख लेते हैं दोपहर की ऑप्शन चेन वीडियो में हमने क्या बात की थी, जस्ट जस्ट अ मिनट, फिर मैं आपको सारी चीज़ एक एक करके एक्सप्लेन करूंगा। वीडियो को स्किप मत करना, आप लोगों से रिक्वेस्ट है। बहुत सारे लोग ऐसा कर रहे हैं कि निफ्टी में ट्रेड करते हैं तो सिर्फ निफ्टी देख के भाग जाते हैं, बैंक निफ्टी में ट्रेड कर रहे हैं तो आगे बढ़ा के बैंक निफ्टी पहुंच जाते हैं। भाई चार्ट एनालिसिस सीख रहे हैं, यहाँ पर निफ्टी बैंक निफ्टी से मतलब नहीं होना चाहिए, हमें मतलब होना चाहिए पैटर्न से, हमें मतलब होना चाहिए सपोर्ट रेजिस्टेंस से, हमें मतलब होना चाहिए लर्निंग से, हमें मतलब होना चाहिए रेड ग्रीन कैंडल के बनने के पैटर्न से, RSI टूल से। चार्ट किसी का भी हो, आप कोई भी, आप लर्निंग हर तरफ से लेंगे तो आप कहीं पे भी यूज कर सकते हैं टेक्निकल एनालिसिस को। इसीलिए मैंने जो कॉम्बो कोर्स बनाया है, ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ निफ्टी और बैंक निफ्टी के लिए लोग यूज करते हैं, नहीं, बहुत सारे लोग फोरेक्स में भी ट्रेड कर रहे हैं, कई सारे लोग कमोडिटी में इवन ट्रेड कर रहे हैं इसी नॉलेज को यूज करके, क्योंकि टेक्निकल एनालिसिस हर जगह यूज होगी जहां पर भी आपको चार्ट्स दिखेंगे, कैंडल स्टिक चार्ट्स। तो इस कोर्स के बारे में वीडियो के एंड में बात करेंगे। टू ट्रिपल नाइन पूरा कोर्स आप डाउनलोड कर सकते हैं जिसमें पैटर्न्स वगैरह, indicator, technology, technical analysis, strategies सब कुछ है, और RSI डाइवर्जेंस भी इसी कोर्स के अंदर है जिसके बारे में आज कई सारे लोगों ने ट्रैक भी किया। क्या है RSI डाइवर्जेंस, छोटा सा ब्रीफ देता हूं, बाकी आप कोर्स में जाके पढ़ लेना काफी अच्छे से, कि प्राइस हमें लगातार ऊपर की तरफ मूव करता हुआ दिख रहा था, RSI हमें लगातार नीचे की तरफ मूव कर रहा था, कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा था RSI और प्राइस। इसको हम बोलते हैं RSI डाइवर्जेंस। और ऐसा नहीं कि ये पुट साइड ही दिखाई दे, हमें कॉल साइड भी दिख सकता है नीचे की, हमें RSI ऊपर की तरफ गेन करता हुआ जा रहा है डाउन ट्रेंड में और प्राइस हमें नीचे की तरफ मूव करता हुआ जा रहा है, थोड़ा सा पुल बैक मिलता है। फिलहाल यहां पर क्या दिखाई दिया, प्राइस ऊपर की तरफ जा रहा है और यहां पर एग्जैक्टली जो है एक फॉल दिखाई दिया विद प्रॉपर एक अच्छा पैटर्न भी बनाते हुए, बियरिश ये पैटर्न भी पढ़ चुके हैं, RSI डाइवर्जेंस भी पढ़ लिया और एक फॉल मिला। मॉर्निंग में हमने ये डिस्कस भी किया था दोपहर वाली ऑप्शन चेन वीडियो में, और मॉर्निंग वाली वीडियो में हमने इसको एक रेजिस्टेंस देखा था 20,020 को और 20,150 को एक सपोर्ट कहीं ना कहीं हमें दिखाई दे रहा था। फिर हमने मिड में जब वीडियो किया तो 20,150 यहाँ पर भी एक सपोर्ट था, RSI divergence से एक फॉल मिला, बहुत अच्छा यहाँ पर लोगों ने कैप्चर किया है पुट में। और फिलहाल 20,150 अगेन हमारे लिए एक सपोर्ट था और मैंने आपको बोला था कि इस तरीके से भी हमने कुछ पैटर्न बनाया था। अगर आप लोगों ने सेकेंड वीडियो देखा होगा तो सेकेंड वीडियो बहुत कम लोग देखते हैं, पर ठीक है, जो लोग देख रहे हैं उनको मिल रहा है प्रॉफिट, मतलब प्रॉफिट की बात नहीं है, एड ऑन हो रहा है नॉलेज। तो इसका ब्रेकआउट मिला 150, हमारे लिए एक 155 का लेवल भी मैंने आपको Telegram पर दिया हुआ था और एक बढ़िया बूम मिला। 20,205 हमारा टारगेट हो सकता था, 20,200 भी हमारा टारगेट हो सकता था। थोड़ा सा सेफ चलते हुए एक अच्छा मूव मिला, रेजिस्टेंस था ही 20,200 पर और हमें एक फॉल मिला। अगेन प्राइस एक्शन के हिसाब से काफ़ी अच्छा मूव हमें मिल चुका है और इस तरीके से अब कुछ निफ्टी ने एक नया मूव बनाने की कोशिश की है। पोजिशनल एनालिसिस पर इस पर बात करेंगे 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे शाम को और 1 आवर का टाइम फ्रेम। तो वीडियो मिस ना हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और आप लोगों से बस यही एक दिक्कत है कि 55% लोगों ने कल एनालिटिक्स हमने देखा था, 55% ऐसे लोग हैं जो डेली वीडियोस देखते हैं बट चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे कोई वीडियो मिस ना हो और आप ये मुझसे ना बोल पाएंगे सर ये वाली वीडियो मिस हो गई। जैसे ही नोटिफिकेशन ऑन करेंगे, morning video nine nine ten A M, दोपहर video one A one P M, this video four o'clock और शाम की video eight thirty nine P M. सारी वीडियोस आपको मिलती रहेंगी और हर जगह कहीं ना कहीं हम कल के बारे में ही बात करते हैं। कुछ ना कुछ एटलीस्ट एक छोटा सा पॉइंट कोई ऐसा हो सकता है जो शायद कल आपको एक अच्छा हेल्प कर सके। तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लीजिएगा। फिलहाल कॉम्बो कोर्स के जितने भी स्टूडेंट्स थे आज उन्होंने ट्रेड्स लिए हैं, कुछ लोगों के स्क्रीनशॉट्स मैंने शेयर भी कर दिए हैं। I hope फिलहाल चलिए इन पर बात कर लेंगे। फिलहाल 5 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे जो आपको इंपॉर्टेंट लेवल्स मैंने दिए 20,205, 20,155 और मार्केट 100 पॉइंट के रेंज में रहने वाला है 20,200, 20,100। ये हमने मॉर्निंग में ही देख लिया था ऑप्शन चेन में, सुबह का ऑप्शन चेन वीडियो वो भी देख लीजिएगा आप। और इसी हिसाब से देखें तो सिंपल से दो लेवल्स के बीच में कहीं मार्केट मूव किया, 20,205, 20,155, नीचे 20,110 का लेवल था। अगर मार्केट 20,160 50 के लेवल को तोड़ती तो कहीं ना कहीं नीचे हमें शायद एक मूव देखने को मिल जाता, बट ऐसा हुआ नहीं क्योंकि 20,150 ऑप्शन चेन में लगातार सपोर्ट बनता चला गया। और ये लेवल्स आप भी चाहते हैं कि आप तक पहुंचे तो आप Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, फ्री है सबके लिए, मेरा कोई पेड Telegram चैनल नहीं है और इस चैनल के अलावा दूसरा कोई चैनल ही नहीं है। अगर आप, आप यहाँ पे, मैं आपको बताता हूँ, बहुत सारे लोग फ्रॉड में फंस रहे हैं। आप यहाँ पे options for tomorrow सर्च करोगे तो इतने सारे फ्रॉड चैनल्स आपको मिल जाएंगे कि आप किसी में भी फंस सकते हो, तो प्लीज़ उनसे बचें। ये सारे के सारे फ्रॉड चैनल्स हैं, सारे के सारे फ्रॉड चैनल्स हैं, तो प्लीज़ फ्रॉड चैनल में ना फंसें, जेन्युइन चैनल ही ज्वाइन करें। उसके लिए आप सिंपल मुझे व्हाट्सएप पे एक मैसेज लिखकर भेज सकते हैं, हाय, Seven zero one one two nine two nine six three इस नंबर पर सिर्फ आप मुझे व्हाट्सएप पर हाई लिख कर भेजेंगे तो वहाँ पर ऑटोमेटिक एक मैसेज मैंने लगा रखा है वो आपको मिल जाएगा, उसमें आप लिंक पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम हो तो मुझे कन्फ्यूजन वहाँ से दूर कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज से क्लियर कर सकते हैं। बट प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि फ्रॉड चैनल में मत फंस जाना। और यहाँ पर मैं डेली मार्केट ओपन होने से 10 मिनट पहले आपको ये लेवल्स प्रोवाइड कर देता हूँ, बाकी प्री ओपन भी बता देता हूँ, गैप अप कितने पॉइंट से क्या होना वो आप भी चेक कर सकते हो। और सुबह की option chain video first half की, देखिए फर्स्ट हाफ और फिर सेकंड हाफ, ये वीडियो सुबह हमने की थी ऑलमोस्ट टेन ए एम के आसपास, फिर हमने वन पी एम, और ये सारे जो कॉम्बो कोर्स के स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने प्रॉफिट्स की वो स्क्रीनशॉट शेयर करते हैं, मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ, बहुत सिंपल। तो इस टिप्स वगैरह कुछ नहीं मिलती इस चैनल पर, ना ही मेरा कोई ऐसा चैनल है, ना ही कोई प्री, प्रीमियम ग्रुप है, तो प्लीज़ अवॉइड करें ऐसी चीज़ों को। वनडे के बारे में बात करते हैं एक बार फिर से। आज एक निफ्टी ने नया ऑल टाइम हाई 20,200 का आसपास बना दिया है। 20,020 के आसपास एक नया जो है ऑल टाइम हाई निफ्टी का बन रहा है। थोड़ा थोड़ा आप देख रहे होंगे कि कैंडल्स में चेंज आते हुए नजर आ रहे हैं। किस तरीके के चेंजेस आ रहे हैं कि बाइंग और सेलिंग दोनों जो है बराबर दिख रही है और डे बाय डे आपको गैप अप देखने को मिल रहा है। फिलहाल RSI का आज होमवर्क है आप सभी लोगों के लिए, जो भी करेंगे अच्छी बात है, कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर। RSI आपको चेक करना है निफ्टी और बैंक निफ्टी का वनडे चार्ट पर, और फिर बताना है कि आगे के 2-3 दिन का क्या प्रोसीजर हो सकता है, क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। पोजिशनल एनालिसिस वीडियो आने से पहले आप कमेंट कर देंगे ज़्यादा बेटर रहेगा, जिससे कि पोजिशनल एनालिसिस वीडियो में हम एक बार चेक करेंगे तो कंफर्म करेंगे कि क्या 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 आपकी सिनेरियो, क्या आपके एनालिसिस और मेरे एनालिसिस मैच करती है कि नहीं, मजा आएगा। तो प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा। फिलहाल एक नया ऑल टाइम हाई कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस बनता हुआ twenty thousand, twenty thousand two hundred twenty का, और नीचे एक सपोर्ट बहुत अच्छा 20,000 एक बहुत अच्छा सपोर्ट बन चुका है फिलहाल निफ्टी के लिए। तो फिलहाल 20,000 के नीचे तो फिलहाल निफ्टी को नहीं जाना चाहिए अनटिल अनलेस वर्ल्ड में कोई ग्लोबल मार्केट में कोई अच्छी मतलब ऐसी कोई न्यूज़ आ जाए जो इफेक्ट कर जाए मार्केट को। और कल के पोजीशन एनालिसिस वीडियो में हमने ग्लोबल मार्केट्स को भी चेक किया था, वो सारे प्लस में थे और गिफ्ट निफ्टी भी ऑलमोस्ट प्लस में था, उसका रिजल्ट रहा। आज भी मार्केट ने एक अच्छा गैप अप दिया 40-50 पॉइंट्स का। याद करिए कल की शाम की वीडियो, 40-50 पॉइंट्स अगर मार्केट गैप अप लेती है तो कहीं ना कहीं छोटा सा और पुल लेकर फिर नीचे की तरफ मूव करने की कोशिश करेगी। 20,150 प्राइस एक्शन के हिसाब से वहां से वापस ऊपर मूवमेंट करने की कोशिश करेगी 20,200 पर कहीं ना कहीं एक रेजिस्टेंस बनता हुआ नजर आएगा। ये सारी बातें हमने कल की थी, इसलिए बोल रहा हूँ वीडियो मिस मत करिए। बैंक निफ्टी को एक बार वन डे फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पहले देख लेते हैं। फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम में बैंक निफ्टी के जो लेवल्स थे 46,250, 46,130, 46,060, ये सारे लेवल्स थे। Let us check Telegram में कि ये क्या लेवल्स थे।
Forty six thousand two hundred fifty पहले चेक कर लेते हैं, forty six thousand two hundred fifty, forty six thousand one thirty, forty six thousand sixty. और लेवल्स ने किस तरीके से अच्छी तरीके से काम किया है एक्चुअली में आ, बहुत बढ़िया तरीके से प्राइस एक्शन पर भी देखें अगर हम, ये पहले एक रेंज बना, काफ़ी देर तक ये रेंज रहा। मैंने आप लोगों को बोला था कि वेट करिएगा क्योंकि फिलहाल दो लेवल मैंने आपको दिए हैं, पास पास के लेवल थे और उनके बीच में ही मार्केट कहीं ना कहीं फंस गया। इस लेवल का बढ़िया ब्रेकआउट मिला है, तो नेक्स्ट लेवल तक मार्केट ने एक बहुत अच्छा मूव दिया। उसके बाद यहाँ से थोड़ा सा रेजिस्टेंस, अगेन रेजिस्टेंस और एक डबल टॉप बनाकर बहुत बढ़िया, ये टॉप वन था, टॉप टू, और 46,200 के ऊपर रेजिस्टेंस भी था। हमने ऑप्शन चेन में भी चेक किया था, अगर आप, आप लोगों ने पूरा वीडियो देखा होगा। निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों की बात करते हैं तो 200 और 300 रेजिस्टेंस थे, तो 200 और 300 के बीच में एक रेजिस्टेंस जोन जो है बैंक निफ्टी के लिए बन रहा था और बढ़िया तरीके से मार्केट ने ऑलमोस्ट 260 250 के लेवल से ही रेजिस्ट किया। सेम चीज अगेन मैं बात करूंगा RSI divergence के बारे में। यहां पर भी प्राइस ऊपर था, यहां पर कहीं ना कहीं RSI डाउन हो रहा था, 60 ब्रेक हुआ, एक बड़ा फॉल मिला और RSI divergence अगेन देखने को मिला। काफ़ी हेल्पफुल स्ट्रेटजी है RSI divergence की। अगेन प्राइस एक्शन देखें तो वहां से ही मार्केट ने 46,060 का लेवल ये मार्क्ड है, मैंने आपको Telegram पे दिया हुआ था, और एक अच्छा रिवर्सल लेने की कोशिश की मार्केट ने। अगेन प्राइस एक्शन सेम जगह से मार्केट ने फॉल लेने की कोशिश की। तो अगर आपने कोई भी एक दो मूव कैप्चर किए हैं तो प्लीज़ कमेंट करके बताना यार, बहुत अच्छा है ये पैटर्न अगर कैप्चर किया, या फिर ये डबल टॉप सिंपल पैटर्न, इसमें कोई भी इतना कोई लॉजिक नहीं था। अगर आपने सिंपल डबल टॉप देखकर भी एक ट्रेड लेके या फिर साथ के साथ RSI divergence से कंफर्मेशन लिया तो और अच्छी बात है। और फिर 45,060 पर प्राइस एक्शन देखते हुए एक सपोर्ट ढूंढकर अगर कॉल में एंट्री ली है तो प्लीज़ ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, काफ़ी अच्छा लगेगा। आप लोगों का फीडबैक ही मुझे मोटिवेट करता है, आपके वीडियो पर लाइक्स जो आप करते हैं वही मोटिवेट करते हैं कि मैं दिन में 4 बार वीडियोस आपके लिए बनाता हूँ, तो इसमें कमी मत करिएगा। बैंक निफ्टी वनडे का चार्ट हमने 2 दिन से बात की है कि सर ये जो एक कैंडल ने हाई बनाया है, बट अभी भी ये रेंज एक बचा हुआ है प्रीवियस हाई के हिसाब से बैंक निफ्टी के पास, जो बैंक निफ्टी कहीं ना कहीं कवर कर सकता है। अभी बात करें तो बैंक निफ्टी ने ऑलमोस्ट वनडे के चार्ट पे ये जो गैप था वो कवर कर लिया है, तो क्या अब यहां से हमें एक रेजिस्टेंस देखने को मिल सकता है? होपफुली मिल सकता है, बहुत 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 चांसेस हैं कि यहां से हमें एक रेजिस्टेंस देखने को मिले। फिलहाल अगर रेजिस्टेंस देखने को मिलता है तो रिवर्सल पॉइंट्स कहीं ना कहीं 45,750 का एक लेवल हो सकता है, और ये ब्रेक होता है तो कहीं ना कहीं 45,300 के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। थोड़ा सा टाइम लगेगा अगर ऐसा कुछ फॉल होता है, क्योंकि अभी कुछ थोड़ा बहुत तो मार्केट यहीं पर कहीं पॉज लेने की ज़रूर कोशिश करेगी इस रेंज में। 46,000 से लेके 46,300 ये लेवल ही कहीं ना कहीं पॉज लेवल ज़रूर बनेगा। 46,000 का लेवल टूटता है तो फिर 45,750, सेवन फिफ्टी टूटता है तो 45,300 कहीं ना कहीं आपको देखने को मिल सकता है। तो get ready for new option chain videos, लगातार वीडियोस देखने के लिए और मिस मत करिएगा। फिलहाल अब चलते हैं, एक बार देखते हैं किस तरीके से कॉम्बो कोर्स ने, कॉम्बो कोर्स के स्टूडेंट्स ने नॉलेज का हेल्प लेकर कौन-कौन से पैटर्न्स देखे, क्या प्रीमियम्स बाई किए और कैसे प्रॉफिट्स किए हैं। Let's check in screenshots. 16,880 का एक बहुत अच्छा प्रॉफिट है। Power of combo course sir, thank you very much for sharing. 20,050 का कॉल इन्होंने बाई किया है, 16,880 का एक अच्छा प्रॉफिट है। 4,383 क्रूड ऑयल, देखिए मैंने आपको बोला था बहुत सारे लोग कमोडिटी में भी कॉम्बो कोर्स के नॉलेज को यूज करके ट्रेड कर रहे हैं। क्रूड ऑयल में ट्रेड किया है, 4,383 का एक अच्छा प्रॉफिट है कॉल के साथ। अ, 7600 का कॉल है, 15 सितंबर एक्सपायरी। और निफ्टी में भी इन्होंने ट्रेड किया है कॉल में, 20,050 की कॉल है, 1345 का एक प्रॉफिट है। दो छोटे जो हैं वो लॉसेज हैं, 385 और 270 का, शायद कहीं ना कहीं स्टॉप लॉस हिट ज़रूर हुआ होगा। Thanks sir, combo course की जय हो, अमेजिंग गाइडलाइन है आपकी sir, thank you very much. 716 very good, call में अगेन प्रॉफिट है, फिर निफ्टी के कॉल में प्रॉफिट है और बैंक निफ्टी के एक कॉल में 163 का लॉस है। ओके, uh, 1370 का एक ट्रेड है और काफ़ी अच्छा ट्रेड लग रहा है। क्या बाई किया इन्होंने? निफ्टी 21 सितंबर 23 बाई किया है। ओके वेरी गुड। 183 का एक बहुत छोटा प्रॉफिट है, वन लॉट में ही है शायद, earning small profit no big trade, very good. 46,200 का पुट है इनके पास, बैंक निफ्टी में ट्रेड किया है, वेरी गुड। 894 यहाँ पर भी पुट में 210 का प्रॉफिट है, अगेन पुट में 684 का प्रॉफिट है नीचे। अच्छा, इनकी वाइफ ने भी 10% बुक किया है सेम कोर्स स्टडी करके, she is now confidently taking trades, very good very good sir. Next क्या है, 436 580, एक लॉस है 117 का। आ, जो प्रॉफिट है पुट में है, दोनों पुट में प्रॉफिट है, कॉल में 117 का एक लॉस किया। Good morning sir, option chain का एनालिसिस और पोजीशन एनालिसिस वीडियो का कमाल है, thank you for support, thank you very much. 4548 का बहुत बेहतरीन प्रॉफिट है, कॉल में भी, कॉल में ही है दोनों, शायद एक अच्छे प्रॉफिट। 20,050 की ही कॉल आज ज़्यादातर लोगों ने बाई की, वेरी गुड सर। दोनों कॉल में प्रॉफिट किया, RSI Divergence का प्रॉफिट नहीं कर पाया क्योंकि मैं उस टाइम कॉल पे फंसा हुआ था। It's okay, कोई बात नहीं सर, बहुत अच्छी बात है, आपने रीड किया RSI Divergence, यही बहुत बड़ी बात है। 270 का एक वर्चुअल ट्रेड पुट में, वेरी गुड। 1115 का एक अच्छा प्रॉफिट है, thank you sir, thank you. Combo course आज एक लॉट से ट्रेड किया है और 10% प्रॉफिट बुक किया, thank you sir, thank you very much, very good. Call में भी प्रॉफिट है, ओके, निफ्टी में भी है, बैंक निफ्टी में भी है। सो, सभी को बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन, सभी लोगों को बहुत बहुत। इसी तरीके से आप लोग प्लीज़ प्रैक्टिस जरूर करते रहिए, बीच बीच में गैप लेते रहिए। अ, जैसे कि इन्होंने क्या किया, आज, आज रियल ट्रेड करने का मन नहीं कर रहा था इसलिए वर्चुअल ट्रेड किया। ये बहुत, ये बहुत अच्छी बात है कि आप बीच में कंट्रोल करके अपने माइंड को चेंज कर पा रहे हैं, this is very good. तो बाकी सब लोग इसी तरीके से करते रहें। और जिन लोगों ने कॉम्बो कोर्स अभी तक ज्वाइन नहीं किया है, वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है वेबसाइट पर टू ट्रिपल नाइन में आपको कितना सब कुछ मिल रहा है वो एक बार देख लेते हैं सिर्फ टू ट्रिपल नाइन में। आप ये देखिए what is options, options हैं क्या एक्चुअली में। बहुत सारे लोग सी और पी का फुल फॉर्म तक नहीं जानते हैं, मतलब बहुत सारे लोग होते हैं बिगिनिंग में आते हैं, वीडियोस देखना शुरू कर देते हैं, सीधे स्ट्रैटेजीज पे कूद जाते हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस नहीं जानते, कैंडल को रीड करना नहीं जानते, और कहीं ना कहीं गलती उनकी नहीं है, उनको एक right step by step path ही नहीं मिल पाता, उनको समझ में नहीं आता कि एक्चुअली मैं कहाँ से शुरू करूँ। सो, वो सारी प्रॉब्लम्स को मैंने भी फेस किया और उन्हीं सारी चीज़ों को देखते हुए मैंने इस कोर्स को पूरा तैयार किया है कि एक कोर्स के अंदर सारी चीज़ें होनी चाहिए जो भी ऑप्शंस में स्टार्टिंग में ट्रेड करने के लिए, एनालाइज करने के लिए ज़रूरी होनी चाहिए। What is option, सबसे पहले बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि ऑप्शंस क्या ट्रेड है। मैं खुद नहीं समझ पाता था पहले कि मैं अगर ऑप्शंस में निफ्टी बाई कर रहा हूँ मेरे को प्रॉफिट कब होगा, अगर मैं ट्वेंटी थाउजेंड वन हंड्रेड की कॉल बाई कर रहा हूँ तो मुझे प्रॉफिट कब होगा, क्या ट्वेंटी थाउजेंड वन हंड्रेड जब मार्केट पहुँच जाएगी तब मुझे प्रॉफिट होगा। ये बहुत सारे डाउट थे। तो जिस तरीके से एक बिगनर के माइंड में, आपके दिमाग में जो भी डाउट्स आते हैं, मैंने कोशिश तुरंत वहीं पर की है उनके आंसर करने की। और ऑप्शन ग्रीक्स बहुत सारे लोग जानते ही नहीं ऑप्शन ग्रीक्स के बारे में, और काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, खासकर ऑप्शंस बायर के लिए तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ऑप्शन ग्रीक्स के बारे में जानना। Technical analysis, chart writing, seventeen type of candle chart pattern, जैसे हमने डबल टॉप की बात की, वो ट्रायंगल की बात की, इस तरीके से टोटल सेवनटीन पैटर्न्स हैं जो मेजरली हम वॉच करते हैं, एनालाइज करते हैं, उन्हीं को मैंने कवर किया है। कहाँ पे एंट्री लें, कैसे एग्जिट करें, कितना टारगेट होना चाहिए, किस किस रेंज तक जाए, support resistance, top five indicators, how to use, कैसे एंट्री, क्या पॉइंट हो सकते हैं, किस इंडिकेटर में कहाँ पर एंट्री पॉइंट हो सकता है, किस इंडिकेटर में कौन कौन से लिमिटेशंस हैं, वो सारी चीज़ कवर्ड है। ट्रेडिंग साइकोलॉजीज, सबसे लास्ट में चार सीक्रेट स्ट्रेटजीज, जिसमें से RSI divergence एक है और तीन स्ट्रेटजीज और भी हैं। इन्हीं सारी चीज़ों का यूज़ करके ऊपर जो आप स्ट्रेटजी लगातार इसीलिए कि पीछे से आप पढ़ते जाएंगे, उसको आगे फर्दर यूज़ करते जाएंगे। This is the benefit of course कि एक स्टेप बाय स्टेप सारी गाइड मिल जाती है कि एक्चुअली हम कहाँ से शुरू करें, कहाँ खत्म करें। सबसे लास्ट में एक ट्रेडिंग सेटअप, जिसमें इन सारी चीज़ों को यूज़ करते हुए एक सेटअप बनाने की कोशिश की है कि अच्छी चीज़ है कि स्ट्रिक्ट रूल्स वगैरह बना लें कि ये इंडिकेटर बोलेगा ये करना है, ये करना है, ये करना है, तो ही मैं ट्रेड लूँगा। This is all in this combo course और आप डाउनलोड कर सकते हैं सिर्फ टू ट्रिपल नाइन में। वेबसाइट पर विजिट करके, वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। जैसे आप वेबसाइट पर विजिट करेंगे, कॉम्बो कोर्स ऑफर बटन पर क्लिक करेंगे सिर्फ टू ट्रिपल नाइन में, तो आप पहुंच जाएंगे इस पेमेंट के पेज पे, जहां पे सिंपल अपनी ईमेल आईडी और फोन नंबर डाल के पे बटन पर क्लिक करके पेमेंट ऑप्शन सेलेक्ट करके पेमेंट कर सकते हैं। आप तुरंत पेमेंट करते ही आपके पास थ्री पॉइंट फाइव जी बी की फाइल डाउनलोड शुरू हो जाएगी, जिप फाइल। उसको डाउनलोड करके एक्सट्रैक्ट करेंगे तो एक फोल्डर के अंदर आपको सारी वीडियोस मिल जाएगी। कोई भी प्रॉब्लम होती है आपको कोर्स डाउनलोड करने से रिलेटेड, Telegram ज्वाइन करने से, कुछ भी, तो फिर आप मुझे इस नंबर पे ही व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, seven zero one one two nine two nine six three, मैं आपके हेल्प कर दूंगा। और Thank you very much guys. बाकी आप सभी लोग जानते हैं दिन की चार वीडियोस देखने के लिए एनालिसिस, ऑप्शन चेन एनालिसिस की दो वीडियो मॉर्निंग, आफ्टरनून, शाम को पोस्ट मार्केट एनालिसिस वीडियो, शाम को पोजिशनल एनालिसिस वीडियो, कल के लिए क्या कर सकते हैं, कौन कौन से लेवल पर क्या प्रीमियम्स हो सकते हैं, वो सारी चीज़ शाम को हम करते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और आपको लगता है किसी के साथ शेयर करना है तो ज़रूर शेयर करें दोस्तों के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करके नेक्स्ट गिव अवे में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड सब्सक्राइबर्स पर, टू लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड सब्सक्राइबर्स पर नया गिव अवे होगा, ज़रूर पार्टिसिपेट करें। मैं मिलता हूं आपको मॉर्निंग में ऑप्शन चेन के साथ मंडे को। Thank you.